नया टाइम गॉड मिल चुका है और बहुत लोग उनको इसका वेट था लेकिन अभी जो करन है न वो अभी अल्मोस पे ही रुख गया है अभी फोर्ट टाइम हो गया कि करन उसका दाविदार बन तो जाता है लेकिन वो टाइम गॉड बन नहीं पाता अनफॉर्चुनेटली तब तक तो शायद बन जाए एक अटलीस वन टाइम तो टाइम गॉड बन जाए लेकिन अभी हमें नया टाइम गॉड मतलब एक नया टाइम गॉड हमें आ चुका है अमरे घर में जो अभी कैसे घर चलाएगा ओ देखने में मज़ा आएगा और जो वेन और अभी नाशनी अब देखाया था कि उन्होंने उस टाइम गॉड क्यों उनकी कुछ भी मतलब कोई भी डूटी करने से मना कर दिया है अभी कल का एपिसोड देखने में मज़ा तो आएगा सबसे पहले एपिसोड के स्टाइटिंग से हमने देख देख थे तो सबसे पहले ना कुछ उतना च शुरुआ थी उसने जो जिस वे में मतलब वो इंडारेटली धंकी दे रहाता रजत को में रजत को बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं कर रहे हूं या उसके जो भी वो चीजे करता है ना बहारा की मिल बहारा की मिले सारी चीजे करता है ना उसके तुमें खिलापी हूं लेकिन जिस तर से आज करन भी जो चीज़े कर रहा था न वह इंडाली दमकी दे रहा था और उससे एक स्टेप आगे जाके उसने वह सारी चीज़े बोलती उनका कोई अर्थी नहीं था कुछ थाई नहीं जो वह सारी चीज़े उतनी करन को बोलनी थी उसको तो बुला लिया वह तो अच्छे से बेटा है राजा की तरह उसके अंदर उससे बोल रहा है कि जेल में तो कितनी दिन था तो उसने रजने बोला कि मैं परसन बाते नहीं करता उसके उपर उसका कहरते उस जेल में इस जेल में कितनी देन के बाता है कि में थोड़ा सा बता था क्यों उब बोला कि मैं अपनी सुन्ट चीजा नहीं सब के सामने के यहां मतलब किसी बूरी लगती हम एक कि अच्छा ही लगता है कुछ मेरे-इनके नानाजी हें मेरे ओ है इतनी सारे चीज़े बता रहा है क्यों भाई इस शो में उनका क्या लेना देना है इस करन को बस उसका मुद्धा होता है कि किसी सामने वाले की फैमेली को निकालना या तो अपनी फैमेली को निकालना उसको इमोशनली करनेक्ट किसी के साथ ही भी नहीं है उसका दिम से खिलने वाला बंदा ही नहीं दिमाग से खिलने लेकिन कुछ तो रिष्टों का मान रुखो यार तुम हाँ पर उसको अपनी खुद की चीज़े लेक्या अपने मा के नाम पर धमकि दे रहे हो कि मेरी मा यह मेरे मा के मीन पूलीस तरफ धिले में बहुत काम कर चुकी है बहुत अच्छी बात तो छोड़ दो अपनी मा का भी तुमें खाल नहीं तुम खुले आँ अपने मा के बारे में इसी बातें बोलती हो कि हो पॉलिटिक से कनेक्डेड है यह हो क्यों भाही अलग है इसका यह दिल का बंद ही नहीं पता नहीं अभी क्या ही करेगा और वहां बोले मैं ना किसे डरता हूं नहीं कहां पर आना ही क्या मतलब क्या ही चीज़े अच्छा वह मतलब रजत कुई आपे वह इस तो मुझे रज क्योंकि उसने शिल्पाजी को कुछ तो बोला और तुम भी किसी और तुमने भी इशायलिक्स के लिए बहुत सारी चीज़े बोली है तुम लड़कियों की इज़त के लिए बात मत ही करो तो अच्छा है तुम शिल्पाजी के भी हाप पे तुम उसको दमकी देह रहे हो इं तो यह शिल्पाजी के भी हाप पे सारी चीज़े उसको दमकी देह रहा था वहां पे राज़त ने बहुत अच्छे से जाव अच्छे से काम ली हैंडर किया और वहां से चल गया तुम्हार हो गया ना मुझे कुछ नहीं बोला में जा रहा हूं तो उसके बाद डिग वेज चो दो जग्रा में हो सारे चीज़ें लेके आता है मं कभी भी परस्नलचीज नहीं लेके आता और मेरा मजाग ऊडाता है उस बात के लिए मतलब रजए ίे हथे कौनी होते नहीं है उसक्व कुछ प्रॉब्लम है तुसके ओपर करनकर उसका मजागा वहा होगा लेकिन किसी क कि उपर इतनी सारी चीजे बोलना गलत ही है और ऐसे लोग तो मुझे बिल्कुल पसंद में बिल्कुल यह नहीं कि रिखिए वो शंबर्टा का हर सिच्विशन पर गलत है वह सही भी हो सकता है लेकिन यह जो सारी चीजे ना खुद जाके कौन कोनों में बात ने करना इसको भी चुगली के चुगली से स्टेप उपर आग लगाना यहीं करते ओ चार लोग तो बहुत लोग उनको चुगली यंग बोलते लेकिन यह जो करता है ना चुगली से से पागे होता है जो किसी को भी नहीं दिता तो इसलिए मुझे तो कर बिल्कुल पसंद नहीं आता और वहां वक्त मुझे बोलता है कि तेरी फाटती है क्या में अभी एक नंबर गूमाऊंगा तो यह करूंगा हो करूंगा हो आप उसका मर्यादा तो रखनी चाहिए और किसी को धमकी देना इसे कुछ जाय से बात इन दोन में फरक बसित ना है करन इंडारिक लिए धमकी देता है और ज उसके इतना सभर आवसीरागी यह तो दोने वहां पर गलत है कि लेकिन जो स्टार्टिंग करन नेस्टार्टिंग कि तो उसके बाद सकाहिए ता deeply बात को शिमिक फिल कर उसके बाता है उसके बात पहुम्की fit Спасибо को ब्रौ सब्सक्राइब की वहां पर ऑब किसको रकना है तो इ दोर वहां पर राउंड मेरा वीवेन जब जाता है न उसका जो सेंटे उसका जो विशे होता है रिष्टों से भांगने वाला करन यहाँ पर बहुत आर्गुमेंट करते सब लोग करते हैं वहां पर ना वह भी अपने आपको बचा आपने अपनी तरफ से अर्गुमेंट करता है और वहां बना उनका जो रिष्टे है ना सब लोग बोलते कि इशा डिग वीजे या विना सब बोलते कि उनके रिष्टों में clarity नहीं चुम और श अब बहुत तो तुम मुझे ट्रॉफी देना है तो तुम मुझे ट्रॉफी दोगी क्या और वह भी हाँ दूंगी मतलब वहां पर डिग वेजे जो बोलते हैं बिल्कुर सही बोलता है कि शिल्पाज को एक्सपोज करता है कि आप जो डिप्लमासी कर रहे हो न वो दिख्या क्योंकि एक तरव आप उसको नॉमिनेट करते हो दूसरी तरव बोलते हो कि ट्रॉफी दूंगा पेले तो चुम मुझे को शो से निकालो आप यहां पर जीतने के लिए हो अगर आपको ट्रॉफी चाहिए ने आप क्यू हो वहां पे आप जाओ बहार क्यू बाकि आपके करन को ट्रॉफी देद और इनको बहार निकालो क्यूंकि यह कोई स्टैंड में होता तो उसके बाद ना बगाजा जो बोल पड़े है ना बाप्रे बगाजी को आर फिंज जब से गए बगाजी तो पूरे बोल पड़े उसके बाद ना बगाजी भी बहुत अच्छे से बोल जोड़नने के लिए अपनी लगा रहे हो उसके बार वीके घुशन के बहुत दूर की हाथ है तो उसा तरह फरस्न फिर्शन में नला वहां पैर फिंग का इक्टारका का बढ़े बहुत हो से में तो आता है नहीं क्या मतलब 50% परसेंट कर रहा था मतलब यह भी कोशिश कर रहा है जो डिग वीजे ना उसको टॉंट मारते उसके बाद ना वो बोलता है आप उसके पक्ष में हो या वीजे पक्ष में कोस्ट में सहने जाता क्या गुरूप डिस्कॉशन है जब बोलते हैं जो समझ में आता है फिर भी करन की भी साइड लेता है फिर उसके बाद उसको एक पोज करता इतना कंफ्यूज कर रहाता था ना तो की तयाग कोहीं मिलता है तो फर्स राउंड मेरे यह जाता है तो उतके बाएंस जाल होता है थिकेंन राउंड में वह बाखे रहा है भागें यह जहें यहां कि उरहाता है दॉट निल अदरावार है औरimeter आर्गुमेंट वह उतनी आर्गुमेंट नहीं हुई लेकिन वहाँ पर अधिक विजय के सेंटेंस था कि इस घर में मेरा भाई बनने के लायक कोई भी नहीं है और वहाँ पर रजयत कुछ और ही बोल रहा है मतलब कुछ और ही क्लियर करने की कोशिच कर रहा था उसको बुरा मतलब कि गुस्ता है तो अभी क्या ही बोलेंगे ठीके सब्काइगा प्रारेटी निसके वहाँ रही होता है तो उसमें कुछ यह नहीं थर्ड राउन चाल होता है तो थर्ड राउन में न थर्ड राउन से पहले न से बहुत वहां पर सबसे बहुत तेज हैं तो सबसे बहुत तेज हैं तो मुझे भी में इस बात से 100% करते हूं कि इशा और अविनाश उनको में गलत नहीं बोले हो लिए पढ़ सबसे बहुत तेज हैं लेकि ईशा जो नहीं दिल से सारी चीज़े करती एं और इनके प्राइक्श में बहुत कंपड रही है वो दिल से सारी चीज़े करते हैं सलिए उसको टारगिट है उसका कलवी मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया कि उन्होंने दे दिया क्यूंक लग रही है तो इनके बेरिष्टों में अलिक्स अन्वांटेड है और यहाँ पर सारा जो है अविनाश को डखल देती है बहुत सारे आर्गुमेंट करते हैं लेकिन अविनाश आउट हो जाता है जब फोर्त राउंद आता है लास्ट वाला उस वहाँ पर रजदीत ने देर स बिल्कुल भी दोड़ा नहीं था लेकिन यहाँ पर वह लास्ट राउंड के लिए बच आता और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ जान बुच के नहीं किया वह भागने के लिए यहाँ मरहत करते तो गल्ती से लग गया लेकिन उससे मार रहा थे हो फिर जगड रहे तो राउंड रजत जीता था उसके बाद ना जो उनका सेंटेस था कि शिल्पाजी करन और विवेन इंगा खन्प्यूजिंग रिष्टा लेकिन यहाँ पर ना बहुत लोगों कोई इस बा मुझे यही समझ नहीं आ रहे कि करन विवेन और शिल्पाजी के पॉंट और विव समझ में आते हैं कि विवेन उनके लिए उपर है और करन उनके लिए नीचे लेकिन करन ने क्यों उस बात को नहीं समझता वो खुद अपनी मुझे से बोलता है कि आपके लिए ना विवेन उपर है तो क्यों उसके उनसे एक्सपेक्ट करते हो कि आपको फ्लेवर करें या व और जो टाइम गॉर्ड नहीं बने है तो अच्छा अभी देखते क्या के सिघर चलाते हैं उसके बाद ना शिल्पाज है ना और करनी दोनों की बीच में मतलब शिल्पाज उसको बहुत बटरिंग करके समझा रहें कि इसा कुछ नहीं है पांच मिनिट पहले विवन के साथ हस रहे थी और बोलती है अभी कि मेरा वर उसका पैच चुप नहीं हुआ हमारा अर्गुमेंट है हमारा यह हो है उसको समझा रहें कि तुम मेरे लिए एकवल हो लेकिन करेंगा कुछ समझ नहीं आ रहा है क्यों उसको इतना समझानेगा तुम अपना गेम खेलो ना तुम पता है वह उसका यूज करके लिए रही है और उसको भी पता है लेकिन वह भी गेम के लिए सारी चीज़े कर रहा है तो आपे कोई भी विक्टीम नहीं है तो कोई भी आपे कल्पीट कोई भी विक्टीम है नहीं तो उनको पता है वह क्या कर रहे है तो इसलिए वह आपे किसी को प्रक पयूंपरी कोई ज़रूरत नहीं कि इसकी उसको ट्रॉफ़ी दे सकती यह को मैं गलरे हो उसका सवाल बहुत अच्छा था लेकिन हापने थोड़ी भाद लेकिन दोस्त की साब से तो सही किया लेकिन अच्छा लगाई कि लास्ट का टास्क हुआ था चीज के लिए लेकिन एक चीज बहुत इंपोर्टन्ट थी कि डिगवी जी कब अलगे आप अपने एक फ्योरेट कंटेशन के साथ उस बर्गर को शेर कर सकते हो वहाँ पे उसका जो प्रारिटीज ने वो क्लियर समझ में आ गया जितने के लिए तो रिजट ने उसको मदद की लेकिन वहाँ पर उसने फेवरेट कंटेशन शुरुतिका को दे दिया वहाँ पे रिजट का मूदेखने लायक हो गया था तो वहाँ पे उसके बाद ना कि ug Όobbu對不對 ने करते तो मुझे तो बहुत मज़ाएगा दीग वीजेनेसल नेंगे कि मेरी मरजी नहीं काम कोई заключ करूंगा अभी सेम उसके साथ हो रहे तो बहुत मज़ाएगा गो फॉर इड्पर नम goitि मत करो अभी उन Google समझना चाहिए कि अगर किसी और उनके पास पावर है और आप ऐसी बगावत करोगे ना अगर आपके पावर है वो भी कर सकते बगावत उसमें क्या गलत बात है करो बगावत मज़ा आएगा तो आज के कल के बसुमें बहुत मज़ा आएगा तो आज का एपिसोड पसंद आए तो लाइक शेर सब्सक्राइब कर नमद भूलना